एविएशन की बात करते हैं। लोकसभा में आज भारतीय वायुयान विधेयक पेश हो गया है। ये विधेयक Aircraft Act 1934 की जगह लेगा। इसमें एग्जैक्टली होगा क्या, क्या पर्पस है? लक्ष्मण रॉय हमारे इकोनॉमिक पॉलिसी एडिटर जुड़ गए हैं। लक्ष्मण जी, आ, क्या मकसद है इस नए विधेयक का, कैसे काम करेगा, इसके इम्प्लीकेशंस क्या होंगे?
देखिए, दरअसल इस विधेयक के दो महत्वपूर्ण मायने हैं। सबसे पहली बात यह है कि एक सांकेतिक रूप से काफ़ी महत्वपूर्ण विधेयक है, क्योंकि इस विधेयक के आने के बाद आज़ादी से पहले का जो विधेयक था वो रिप्लेस हो रहा होगा। जो Aircraft Act है 1934 का, उसकी जगह ये विधेयक जो है पास होने के बाद एक्ट के तौर पर काम करेगा। और इसके बाद दूसरी जो सबसे महत्वपूर्ण बात है वह है कि आत्मनिर्भर भारत की योजना हर सेक्टर में तो सफल हो रही है, लेकिन एविएशन सेक्टर में अभी भी इसमें काफ़ी ज़्यादा कुछ पोटेंशियल है जिसमें अभी आत्मनिर्भरता या फिर मेक इन इंडिया वाली मुहिम शुरू नहीं हो पाई है। तो इस नए विधेयक के पारित होने के बाद आत्मनिर्भरता की तरफ एविएशन सेक्टर में आगे बढ़ा जा सकेगा। इसका मतलब ये होगा कि विदेशी निवेशकों के आने का रास्ता साफ किया जाएगा, निजी निवेशक एविएशन सेक्टर में, मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर में आगे बढ़ चढ़कर हिस्सा ले सकेंगे। इससे जुड़े हुए कानून में काफी ज्यादा बदलाव किया जा रहा है। तीसरी, तीसरा जो चीज है वो है आपको एमआरओ एक्टिविटी को लेकर के। आपको याद होगा कि एमआरओ को लेकर के मेंटेनेंस एंड रिपेयर ऑपरेशन जो होता है उसको लेकर के लगातार सरकार जोर दे रही है कि भारतीय एयरक्राफ्ट को अपनी मेंटेनेंस के लिए, रिपेयर के लिए विदेश में ना जाना पड़े, भारत में रहना पड़े। तो इसके लिए एमआरओ एक्टिविटी को और ज़्यादा बढ़ावा देने के लिए ज़रूरी प्रावधान इस बिल में किए जा रहे हैं। लेकिन ये तो रही बात सेक्टर के हिसाब से, जो पैसेंजर होते हैं उनकी सुविधा का भी ख्याल रखते हुए रेगुलेशन को थोड़ा सा सख्त किया जाएगा। जो रेगुलेटर हैं, चाहे डीजीसीए हो, चाहे ब्यूरो ऑफ एविएशन हो, दूसरे रेगुलेटर हैं, उनको ज़्यादा व्यापक अधिकार दिए जाएंगे ताकि यहाँ पे सुरक्षा सिर्फ और पैसेंजर की सुविधा का खास ख्याल रखा जा सके। तो ये कुल मिला के महत्वपूर्ण बातें हैं इस विधेयक की।
शुक्रिया इस अपडेट के लिए। तो एक महत्वपूर्ण बिल लोकसभा में जो पास किया गया उसके डिटेल्स लक्ष्मण रॉय शेयर कर रहे थे। इनफैक्ट इंटरग्लोब एविएशन पर फटाफट से नज़र डाल लेते हैं, एविएशन की बात हो भी रही है तो कंसिडरिंग uh, ये एक स्टॉक है जो एक आउट परफॉर्मर रहा है और पिछले दो ट्रेडिंग सेशंस में राजेश जी हम इसकी चर्चा भी करते आए हैं। आज सुबह में आपको याद होगा हम जीएमआर एयरपोर्ट भी मेंशन कर रहे थे, 4479 के आसपास कोई ट्रेड राजेश सातपुते?
हर्षदा जी, मुझे लगता है जब तक इंडिगो 4450 के ऊपर मेंटेन करता है, फ्यूचर की बात करूं मैं, तब तक यहाँ कोई दिक्कत वाली बात नहीं। इनफैक्ट मुझे लगता है ये बाय ऑन डिप काउंटर है। सामने अगर आप टारगेट की बात करें तो मुझे लगता है इमीडिएट टारगेट उसका जो रिसेट हाई था करीबन 4650, ये इसका इमीडिएट टारगेट है। इवेंचुअली ये 4650 भी सरपास करेगा क्योंकि काउंटर में स्ट्रेंथ है। तो it's a buy on dip for me. मेरा स्टॉप लॉस जो होगा पोजिशनली वो रहेगा 4400 का। काउंटर बड़ा, स्टॉप लॉस भी थोड़ी बड़ा रखना पड़ेगा।